Rajasthan high court stenographer भर्ती 2020, गति 80 शब्द प्रति मिनट। डिक्टेशन स्टार्ट होगी पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। प्रकृति के पंचतत्व आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी, इन्हीं तत्वों से मिलकर इस जगत का निर्माण हुआ है। सूक्ष्म से स्थूल, स्थूल से स्थूल काय अर्थात कम आकाश से पृथ्वी की ओर होगा। आकाश सभी तत्वों में सूक्ष्म है और बाकी चारों तत्व आकाश में है। विराम। जैसा आकाश हमें चारों ओर महसूस होता है, वैसा ही आकाश हमारे शरीर के अंदर भी है। विराम। आकाश का अर्थ रिक्त स्थान अर्थात शून्य होता है। शून्य से ही प्रत्येक वस्तु का आरंभ है। विराम। शून्य में ही अत्यंत गहरी शांति है। यदि शून्य का ज्ञान प्राप्त हो जाए तभी परम आनंद भी है। विराम। इस जगत में दिखने वाले जितने भी पदार्थ हैं उन सभी का निर्माण पंच तत्वों के अलग-अलग अनुपातों के कारण हुआ है। आकाश तत्व में ध्यान लगाना मन में शून्य भाव को जन्म देता है। जब मन में विचार आता है तो उसके पीछे दूसरा विचार स्वाभाविक ही होता है। विराम। इन दोनों विचारों के बीच में अत्यंत सूक्ष्म आकाश तत्व रहता है। विराम। आकाश तत्व में ध्यान लगाने से विचारों के बीच रिक्त स्थान बनता है। वहीं रिक्त स्थान अधिक से अधिक लंबा होना मन को शांति देता और विचारों की गति शांत हो जाती है। विराम। ध्यान अवस्था में बैठकर शरीर के बाहर जो आकाश तत्व है तथा शरीर के भीतर जो आकाश तत्व है उस पर ध्यान केंद्रित कर उसे अनुभव करना ही आकाश का गुण शब्द है।
शब्द अनादि है। एक बार उत्पन्न हुआ शब्द कभी नष्ट नहीं होता है। शब्द की उत्पत्ति तथा अंतिम स्थान आकाश ही है विराम। शब्द आकाश में ही उत्पन्न होकर आकाश में ही समा जाता है। आकाश का गुण सूक्ष्म और कार्य विशालताएं, स्वतंत्रता तथा खुलापन होता है। समस्त ब्रह्मांड आकाश में समाया हुआ है विराम। आकाश तत्व पर ध्यान लगाना इसलिए भी सरल है कि इसकी कोई सीमा नहीं है। जब ध्यान आकाश पर लगाया जाता है तो मन भागता रहता है, क्योंकि कोई भी स्थान ऐसा नहीं जहां मन को स्थिर किया जा सके। इसलिए मन जब बिना रुके भागता रहता है तो कुछ समय के बाद अपने आप मन की गति धीरे हो जाती है और मन कुछ समय के बाद शांत हो जाता है। अच्छे अभ्यास से मन शून्यता को प्राप्त होता है। मन जब उस शून्यता में आ जाता है तो आत्म साक्षात्कार होना संभव होता है। आकाश तत्व पर सतत अभ्यास से विचारों में स्थिरता, सौम्यता तथा रिक्त स्थान आने लगता है। विचारों के रहने का स्थान भी आकाश ही है, जहाँ सभी प्रकार के विचार रहते हैं। किस प्रकार के विचार आपके मन में आकाश में तैरते हैं, यह आपके संस्कारों पर निर्भर करता है। एकांत स्थान में बैठ कमर तथा सिर एक ही दिशा व स्थिति में सीधा रखें। अपने सामने आंखों के समानांतर फूल, मोमबत्ती या फिर किसी चिन्ह पर लगातार आंखों से देखें। आरंभ में आंखों से पानी आने लगेगा, साधक की पलक लगातार झपकते रहती है। आँखों में आँसू भी आते हैं तो सहन करें। आँखों में जलन, टीस या दर्द होने लगे तो आँखें कुछ देर के लिए बंद कर लें। पुनः आँखें खोलकर लगातार उसको देखें विराम। अब आँख बंद करके फूल मोमबत्ती की लौ को बंद आँख से देखने का प्रयास करें विराम।